हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। आइए देखते हैं कि चंद्रमा देवता सिंह लगन या LEO ascendant की कुंडली में क्या प्रभाव देंगे और यदि हमारी चंद्रमा देवता की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा चल रही है तो उसमें क्या रिजल्ट आएंगे और हमको क्या उपाय करने चाहिए ताकि इनके हम अच्छे से अच्छे प्रभाव ले सकें। तो मेरी साइड में सिंह लग्न की कुंडली है जिसमें नंबर पाँच लग्न में सबसे ऊपर बीचों बीच लिखा होता है। इसके मालिक सूर्यदेव होते हैं। सूर्यदेव और चंद्रमा देवता मित्र होते हैं। चंद्रमा देवता को इस कुंडली में बारहवां भाव मिला, जहां नंबर चार लिखा हुआ है, जो कर्क राशि या कैंसर साइन है, जिसके मालिक चंद्रमा देवता होते हैं। चंद्रमा देवता को प्रभाव समझने से पहले हमें चंद्रमा देवता को समझना चाहिए कि ये हैं क्या। चंद्रमा देवता उतार चढ़ाव के कारक होते हैं। आपने चंद्रमा देवता को देखा होगा, तेरह दिन इनका साइज बढ़ता रहता है और तेरह दिन कम होता रहता है। तो ये उसी तरह जहाँ भी कुंडली में बैठे होंगे, जहाँ के भी मालिक होंगे, जहाँ प्रभाव दे रहे होंगे, वहाँ हर चीज़ में उतार चढ़ाव देते रहेंगे। ये हमारी भावनाओं के कारक हैं, व्यक्ति को इमोशनल बना देते हैं। और चंद्रमा देवता इस कुंडली के अंदर बारहवें भाव के मालिक होकर खर्चा, विदेश, हॉस्पिटल, जेल, पागलखाना, इन सब चीज़ों के कारक होते हैं। बारहवां भाव जो हमें दिखाता है कि व्यक्ति चीज़ों से दूर हो गया, और दूर होने का मतलब है जब व्यक्ति विदेश चला गया, विदेश में सेटल हो गया, तो चंद्रमा देवता इसमें मदद करेंगे। या व्यक्ति हॉस्पिटल में भर्ती हो गया या किसी ऐसी जगह काम करने लगा जहां नॉर्मल पब्लिक इत्यादि को नहीं मिलते हैं, तब भी वो बाकी लोगों से दूर हो गया, तो ये सब इफेक्ट चंद्रमा देवता देंगे। या व्यक्ति जब रात को सो जाता है या मेडिटेशन करता है, तब भी वो बाकी दुनिया से दूर हो जाता है, तो ये सब भी चंद्रमा देवता इनको देंगे और अच्छे प्रभाव में चंद्रमा देवता इन सब के रिगार्डिंग अच्छे रिजल्ट देंगे। तो चंद्रमा देवता की प्लेसमेंट आप अपनी कुंडली में अवश्य देखिए। अगर वो छः आठ बारह में है तो यहाँ पर चंद्रमा देवता नेगेटिव प्रभाव दे सकते हैं थोड़े से, और हर चीज़ में उतार चढ़ाव ज़्यादा हो सकता है, इमोशनल अप एंड डाउन हो सकता है, मेंटल टेंशन ये दे सकते हैं, रात की नींद डिस्टर्ब कर सकते हैं। चंद्रमा देवता चूँकि खर्चों के भाव के मालिक भी हैं, तो चंद्रमा देवता इस व्यक्ति को खर्चे देंगे, और चूंकि हमारे मन के कारक होते हैं तो व्यक्ति का मन खर्चा करने का करेगा। और जैसा हमने लग्न का प्रभाव भी देखा था कि ये व्यक्ति चूंकि सूर्यदेव राजा होते हैं, राजा की तरह सबकी मदद करना चाहते हैं, तो ये व्यक्ति दूसरों की मदद करने में अपना पैसा खर्चा करेंगे। या राजा चूंकि दूसरों से प्रशंसा भी चाहता है, तो ये लोग ऐसी चीज़ों पे खर्चा करेंगे जिससे इनकी दूसरे लोग प्रशंसा करें। और खर्चे का ये भी मतलब होता है कि व्यक्ति का बैंक बैलेंस बेसिकली कम हो गया, यानी कि उसको कोई लोन वापस करना पड़ा, कोई ईएमआई देनी पड़ी या कहीं व्यापार में उसको नुकसान हो गया। तो ये सब प्रभाव चंद्रमा देवता दे सकते हैं। नेगेटिव प्रभाव में इनकी आँख में प्रॉब्लम दे सकते हैं और सर्दी खांसी जुकाम इत्यादि के इश्यूज इनको दे सकते हैं। चंद्रमा देवता माता के कारक होते हैं, दूध, चावल, पानी इन सब के कारक होते हैं। और माता का बारहवां घर मिल गया, यानी कि इस व्यक्ति के ऊपर हो सकता है माता का प्रभाव कम हो, और चूंकि सूर्यदेव स्वयं पिता के कारक हैं तो पिता का प्रभाव इस व्यक्ति पर ज़्यादा हो सकता है। बट बेसिकली जब भी चंद्रमा देवता की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा चलेगी, इस व्यक्ति के इमोशनल अप एंड डाउन बहुत होंगे। चंद्रमा देवता यदि कुंडली में दसवें भाव में बैठे हों जहां नंबर दो लिखा है, तब ये अपनी उच्च राशि में कहलाएंगे, और जब ये चौथे भाव में बैठे हों जहां नंबर आठ लिखा है तो अपनी नीच राशि में कहलाएंगे। चंद्रमा देवता की दशा अंतर्दशा में इनके और अच्छे प्रभाव के लिए, चूँकि ये माता के कारक है, हमें हमेशा अपनी माता और माता तुल्य स्त्रियों की सेवा करनी चाहिए, सम्मान करना चाहिए, उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए और शिव जी की पूजा करनी चाहिए। ओम नमः शिवाय का उच्चारण एक सौ आठ बार करना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।